बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students. Students, how are you? I hope everyone is fine. Students, हमने रुकना नहीं है, आगे बढ़ते जाना है। Today is day nine. Day nine में आज हम करेंगे वाहिद जमा। कल के लेक्चर में, कल डे एट में टीचर ने आपको वाहिद जमा करवाए थे एक से लेके पाँच तक। आज टीचर आपको वाहिद जमा करवा रही हैं सिक्स से लेके छः से लेके टेन तक, दस तक, ठीक है। आज आपको पता है, आपने ये देखे मार्जिन लाइन टीचर ने पेज पे राइट की है। मार्जिन लाइन ड्रॉ करके आपने सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है। सेंटर लाइन से आप मिड टॉप पे क्या राइट करते हैं, जमात का काम। यहाँ आपने डेट राइट करनी है और यहाँ डे राइट करना है, ठीक है। सबसे पहले है वाहिद, वाव अलिफ वाह हे दाल हिद वाहिद, जीम मीम आइन जमा। बेटे वाहिद जमा का मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर देती हूँ। कल भी मैंने आपको बताया था वाहिद का मतलब होता है एक। Look at here one star, ठीक है। और लुक एट here यहाँ पे है टू स्टार्स या टू से ज्यादा थ्री स्टार्स, यानी कि एक सितारा और जमा में तीन सितारे, ठीक है। नंबर सिक्स, नंबर सिक्स है आपके पास सबसे पहले काफ मीम कम रे है रा, कमरा, ठीक है, कमरा है। यहाँ पे आपने क्या इसका जमा लिखना है, काफ मीम कम रे बड़ी रे, कमरे। मैं आपको कमरे की फॉर्मेशन बता रही हूँ। मीम ऐसे आपने स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करके राउंड एंड मेक आ रे, ठीक है। काफ मीम कम रे बड़िए रे, कमरे, ठीक है। बड़िए का आपने बहुत ज्यादा ख्याल रखना है कि ये ऊपर या नीचे से इसकी लेग आउट ना हो। नंबर सेवन, नंबर सेवन पे हम कर रहे हैं जमात। जी मीम अलिफ मा आइन ते जमात, एक जमात, ठीक है। और एक ज, दो या दो से ज्यादा अगर होंगी तो हम उसको जमात तो नहीं ना बोलेंगे, हम उसको क्या बोलेंगे, जमातें, ठीक है। जी मीम अलिफ मा आइन ते ये नून गुन्ना, जमातें, ठीक है। नंबर एट, नंबर एट पे हम क्या राइट कर रहे हैं, सितारा। लुक एट this, एक सितारा, सीन तेलिफ ता रे हे रा सितारा। आसमान पे एक सितारा तो नहीं ना होता, बहुत सारे सितारे होते हैं। सीन तेलिफ ता रे बड़िए रे सितारे, जमा में आ जाएगा सितारा का सितारे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है नाइन। नंबर नाइन पे है बच्चा, बेचे है चा बच्चा। बच्चा की फॉर्मेशन मैं आपको फिर से राइट करना सिखा रही हूँ। बे चे हे चा, आपने बे का जो स्लांट लाइन ड्रॉ करनी है, स्लांट लाइन के बाद आपने यहाँ पे sleeping line, then make a slant line round and ऊपर ले जाके आपने फिर से उसको राउंड करना है। और उसकी लेग आउट कहाँ तक, ये देखें लाइन से नीचे नहीं आनी चाहिए ना लाइन से ऊपर आनी चाहिए, बिल्कुल एक्यूरेट थर्ड लाइन तक। बच्चा, बे चे चा बच्चा, बे चे बड़िए चे बच्चे, यानी कि बहुत सारे बच्चे, ठीक है, ये आपके बच्चे की फॉर्मेशन है। उसके बाद है नंबर टेन, लास्ट वर्ड है आपका सीन अलिफ सा लाम साकिन साल, ठीक है। लाम की फॉर्मेशन मैं आपको बता दूं, लाम की फॉर्मेशन आपने अगर यहाँ से ऐसे कर दी और यहाँ तक स्टॉप की तो ये फॉर्मेशन रॉन्ग हो जाएगी। लाम की फॉर्मेशन आपकी प्रॉपर जो है वो थर्ड लाइन से थोड़ी सी ऊपर तक जाएगी लाम, ठीक है। सीन अलिफ सा लाम वाव लो नून गुन्ना सालों। कुछ बच्चे नून की फॉर्मेशन कैसे राइट करते हैं, ऐसे करके। बेटे ये नून की फॉर्मेशन एग्जैक्ट नहीं है, आपने नून की फॉर्मेशन राइट करनी है थर्ड लाइन से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। ये है हमारी नून की फॉर्मेशन, ठीक है स्टूडेंट्स। हमने आज वाहिद जमा किए हैं सिक्स से लेके टेन तक, ठीक है। कौन सी कॉपीज पे, उर्दू कवायद कॉपीज पे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज। हमने रुकना नहीं है, आगे बढ़ते जाना है।